Hello students, welcome back to my channel. कैसे हो आप सब? उम्मीद करती हूँ बेटा सभी अच्छे होंगे और अपना ख्याल भी रख रहे होंगे। तो बेटा आज हम करने जा रहे हैं अपनी Worksheet 14 Maths की है, 8th class के बच्चों के लिए 12 तारीख के, ठीक है, जिसमें आज हमारा न्यू चैप्टर स्टार्ट हुआ स्क्वायर एंड स्क्वायर रूट, ठीक है। तो स्क्वायर एंड स्क्वायर रूट क्या होते हैं बेटा, तो ये देखते हैं हम। This is a figure of a toy, ये खिलौने की जो आपको फिगर दी गई है, ठीक है, यहाँ पे। तो अब इसके थ्रू हम कुछ समझते हैं, ओके। तो there are 5 blocks in it, और इसमें क्या है, 5 ब्लॉक है, okay. 1 block is placed over the other, एक दूसरे के ऊपर रखे हुए हैं। Each block is divided into equal parts, और प्रत्येक जो क्या नाम है बॉक्स है वो क्या है, इक्वल पार्ट्स में डिवाइडेड है। I saw a pattern in the block and wrote now you complete the pattern. तो मैंने यहाँ पर एक पैटर्न देखा और मैंने लिख दिया। अब आप भी कुछ जो बच गए हैं उनको लिख सकते हो यहाँ पर, ठीक है। तो वी-, हमने देखा है, देखो यहाँ पर बेटा क्या है, एक बॉक्स रखा हुआ है, एक बॉक्स है और क्या है उसमें एक ही क्या है, एक तरीके से एक हेलो एक बिल्डिंग है और उसका एक ही फ्लोर है, तो एक बिल्डिंग एक फ्लोर है, 1 हो गया। अब ये क्या है, दो बिल्डिंग, दो फ्लोर वाली बिल्डिंग है, यानी कि दो कमरे हैं उसमें और दो ही फ्लोर, ठीक है, फ्लोर है मतलब कि पहली मंजिल दूसरी मंजिल, ठीक है। तो ये दो बिल्डिंग है और दो दो कमरे हैं दोनों बिल्डिंग पर, तो क्या आ गया, 4 आ गया। यहाँ पर देखोगे 3 फ्लोर हैं और तीनों में तीन तीन कमरे हैं, ऐसे समझो, तो कितने हो गए, 9 कमरे हो गए कुल। अब यहाँ पर देखो 4 एक फ्लोर पर है और 4 ही बिल्डिंग है, तो कितने कमरे हो गए, 16 कमरे हो गए। ये 1 2 3 4 5 6 7 ऐसे 16 हो गए। यहाँ 5 है और 5 ही क्या है फ्लोर है, तो 25 कमरे हो गए इसमें, ठीक है। तो क्या समझा, we obtain a special number that is 1 4 9 6 16 और 25। Now we will understand these figures separately. अब इनको अलग अलग समझते हैं। There are the special figure यानी कि square. Let us find our Let us find area. These special number 1, 4, 9, 16, 25 are obtained from the area of square and these are perfect square. ठीक है, ये कहाँ से ऑब्टेन होते हैं ये वाले नंबर बेटा, किसी भी का भी हम एरिया निकालते तो भी हमें ये नंबर मिलते हैं, ठीक है। और ये क्या है, परफेक्ट स्क्वायर नंबर है, ठीक है। मतलब कि किसी भी दो, अ, मतलब किसी भी एक नंबर को दो बार गुना करते हैं तो हमें ये नंबर मिलते ही मिलते हैं, परफेक्ट स्क्वायर हैं ये, ठीक है, आना ही है इनको। तो देखो एरिया निकालो बेटा, एक बॉक्स का निकाला तो एरिया क्या होता है, उसकी दोनों भुजाओं को क्या करते हैं, गुना करते हैं, तो 1 सेंटीमीटर स्क्वायर आ गया। अब इसका एरिया निकालेंगे तो बेटा देखो इसमें क्या है, एक एक सेंटीमीटर की ये है, तो 2 सेंटीमीटर इधर भुजा हो गई, 2 इधर हो गई साइड, तो गुना करो तो क्या आएगा, 4 सेंटीमीटर। ऐसे ही क्या है, 1 सेंटीमीटर, 2 सेंटीमीटर, 3 सेंटीमीटर, 1 सेंटीमीटर, 2 3, तो 3 3 सेंटीमीटर की हो गई 9 सेंटीमीटर। इसी तरीके से सबका आ गया, ठीक है। तो क्या क्या कहना चाह रहे बेटा अब ये देखो कि परफेक्ट स्क्वायर क्या होते हैं बेटा? देखो परफेक्ट स्क्वायर में one four nine sixteen twenty five हमने अभी कहा। अब इनको एक्सपेंड करेंगे। एक्सपेंडेड फॉर्म का मतलब क्या है? इसको एक्सपेंड करो तो एक को एक से गुना करेंगे तो क्या आता है? एक। ये कैसे आता है? इस जब हम दो को दो से गुना करते तो चार आता है, तीन को तीन से करते हैं तो सोलह आता है, पाँच को पाँच से करते हैं तो पच्चीस आता है, ठीक है। अब एक्सपोनेंशियल फॉर्म में कैसे लिख सकते हैं हम इनको? देखो बेटा ये दो बार रिपीट हो रहा है ना, तो हम यहाँ क्या करते हैं, एक को लिख के दो बार रिपीट है तो दो लगा दिया। अगर कोई संख्या तीन बार रिपीट होती तो हम क्या करते, एक लिख के ये वाली संख्या को सेम है तीन लिख देते, ठीक है। लेकिन हम ये कंसेप्ट नहीं कर रहे हैं, आज हम स्क्वायर वर्ग वाला कर रहे हैं, ठीक है। यहाँ पर दो, दो बार रिपीट है तो दो, तीन रिपीट है तो तीन के ऊपर दो, चार रिपीट है दो बार तो चार के ऊपर दो, पाँच रिपीट है तो पाँच के ऊपर दो, ठीक है। और बेटा एरिया क्या है, एरिया ऑफ द स्क्वायर क्या है, वन स्क्वायर यूनिट। वन वाले में क्या है, वन स्क्वायर यूनिट। अब ये इसमें क्या आएगा बेटा, फोर स्क्वायर यूनिट। इसका क्या मतलब है, यहाँ से अच्छे से समझोगे बेटा आप यार। देखो इसका मतलब क्या है, वन स्क्वायर यूनिट का मतलब क्या है, वन बॉक्स है। फोर स्क्वायर यूनिट का मतलब क्या है बेटा, फोर स्क्वायर है इसमें, ठीक है। फोर स्क्वायर यूनिट को मिलाकर बनाया गया है। जैसे कि आप क्या कहो, एक एक ईंट को मिलाकर एक क्या बनाते हो बेटा आप, बिल्डिंग बनाते हो। तो एक ईंट क्या हो गई, एक यूनिट हो गई। तो ऐसी कितनी लाखों यूनिट मिलकर क्या बनाती हैं, एक भवन का निर्माण करती है। तो यहाँ पर इस वाले का निर्माण कितने ने मिलकर किया, चार। इस वाले का नौ स्क्वायर वर्ग ने किया, ठीक है। और ये पाँच स्क्वायर यूनिट ने मिलकर किया है, पाँच स्क्वायर ऐसे रखे गए हैं आप आगे पीछे ऊपर नीचे, तब इनका ये निर्माण हुआ है इस वाली बिल्डिंग का, समझ लो, ठीक है, या बॉक्स का। तो समझ में आ गया इसका मतलब क्या है, वन स्क्वायर यूनिट या फोर स्क्वायर यूनिट, मतलब कि उसके अंदर फोर स्क्वायर हैं या फोर स्क्वायर बन सकते हैं उस एरिया के अंदर, ठीक है। अब we obtain special number that is one four nine sixteen twenty five. Now we will understand these figures separately. अब इनको सेपरेटली समझते हैं। These are the special figure squares. Let us find the area. These special number one four nine two five are obtained from the area of square and these are perfect square. तो बेटा ये तो हम कर चुके हैं ऊपर सेम टू सेम ये चीज़, ठीक है। यहाँ पर अब हम और आगे पढ़ते हैं। तो आगे देखो बेटा क्या है, नेचुरल नंबर लेते हैं हम, ठीक है। सबसे पहले नेचुरल नंबर क्या होते हैं, वन से लेकर इनफाइनाइट तक होते हैं, टू थ्री फोर फाइव ऐसे। अब वन लिया, वन को क्या किया, परफेक्ट स्क्वायर निकालेंगे, यानी कि इसको अपने आप से ही गुना करना है, तो वन आ गया। दो को करते हैं तो चार आता है, तीन को करते हैं तीन से ही तो नौ, चार को चार से सोलह, पाँच को पाँच से पच्चीस। अब यहाँ पर छः को छः से करेंगे तो क्या आएगा, छत्तीस। सात को सात से करेंगे तो क्या आएगा, उनचास। आठ को आठ से करेंगे तो क्या आएगा, सिक्सटी फोर, नौ को नौ से करेंगे तो एटी वन और टेन को टेन से करेंगे तो बेटा क्या आएगा, हंड्रेड। ये जो हमारी यहाँ पर संख्याएँ आई ना, ये इस साइड, ये सारी है perfect square. Okay, let us write perfect square from one to hundred in a table. ठीक है, तो हमने टेबल में यहाँ पर लिख दी बेटा, क्या बोला गया है, वन से लेकर हंड्रेड के बीच में कितनी परफेक्ट स्क्वायर आते हैं, संख्याएँ आती हैं। तो एक आती है, चार आती है, उसके बाद नौ आती है, उसके बाद सोलह आती है, उसके बाद पच्चीस, फिर छत्तीस आती है, फिर उनचास आती है, फिर चौंसठ और फिर इक्यासी और उसके बाद सौ आती है। ठीक है, तो ये ही ऐसी संख्याएं हैं जो क्या आती हैं परफेक्ट स्क्वायर में, मतलब कि एक से सौ के बीच में आती हैं परफेक्ट स्क्वायर नंबर। ठीक है, और इसके अलावा कोई भी परफेक्ट स्क्वायर नंबर नहीं आता एक से लेकर सौ के बीच के अंदर। ठीक है, इसी के बेसिस पर आपको कुछ क्वेश्चन सोल्व करना है बेटा। देखो, try this, find the perfect square number between the values below given below. ठीक है, between the values below given below, ये दो बार लिख दिया बेटा ये। ठीक है, तो देखो चालीस और पचास के बीच में आपको परफेक्ट स्क्वायर नंबर बताना है। ठीक है, हमें पता है एक से सौ के बीच में कौन कौन सी संख्याएं आती है, ये आती हैं बस। ठीक है, अब आपको क्या बताना है, चालीस से पचास के बीच में, तो चालीस से पचास के बीच में कौन कौन सी संख्याएं आती है, इकतालीस, बयालीस, तिरतालीस, चवालीस, पिचालीस, छियालीस, सैंतालीस, अड़तालीस, उनचास और पचास। ठीक है, अब यहाँ पर देखो क्या करोगे बेटा, पाँच को पाँच से करते हो पच्चीस आता है, छः को छः से गुना करोगे तो छत्तीस आता है, सात को सात से गुना करोगे तो उनचास, छत्तीस तो चालीस से कम है तो ये नहीं हो सकती। आठ को करो आठ आठ चौंसठ, तो ये तो ज़्यादा हो गई पचास से, तो कौन सी संख्या आएगी, बस ये फोर्टी नाइन, तो इसका मतलब ये आएगी, बाकी कोई भी क्या है परफेक्ट स्क्वायर नंबर नहीं है। ठीक है, अब यहाँ पर बेटा नेक्स्ट क्वेश्चन ऐसा ही पूछा गया है आपसे कि क्या है उसमें कि सिक्सटी और सेवेंटी, ठीक है, सिक्सटी और सेवेंटी के बीच में बताना है। अब आपको सिक्सटी और सेवेंटी के बीच में भी ऐसे ही करोगे बेटा, क्या करोगे, देखो हमने क्या देखा था, सेवन को सेवन से किया क्या है फोर्टी नाइन कम है, एट को एट से करो क्या आता है सिक्सटी फोर, ठीक है, नाइन को नाइन से करो क्या आता है एटी वन। हमसे पूछा साठ और सत्तर के बीच में, तो साठ और सत्तर के बीच में कौन सी संख्या आ रही है इन तीनों में से, सिक्सटी फोर। ठीक है, तो क्या होगा बेटा, यही एक परफेक्ट स्क्वायर है जो साठ से सत्तर के बीच में आता है। यहाँ पर लिख दोगे सिक्सटी फोर, ऊपर वाले में फोर्टी नाइन। ओके, अब बेटा नेक्स्ट क्या है, is any perfect square lie between one four, one और फोर के बीच में, फोर और नाइन के बीच में, नाइन और सिक्सटीन के बीच में कोई ऐसा नंबर है परफेक्ट स्क्वायर हो जो, तो बेटा देखो चेक करते हैं हम कैसे करेंगे चेक। एक के बाद कौन आता है, दो, दो के बाद तीन, तीन के बाद चार। तो जब हम यहाँ पे क्या करते हैं बेटा, एक को एक से गुना करते तो क्या आता है एक, लेकिन दो को दो से गुना करने पर तो चार आता है सीधा, ना दो आता है ना तीन। कोई भी ऐसा नंबर नहीं है जो गुना करने पर अपने आप से दो नंबर दे या तीन नंबर दे, तो इसलिए ये नहीं आएंगे। ठीक है, ऐसे ही चार के बीच में देखोगे, चार के बाद पाँच आता है, ठीक है। तो कोई भी ऐसी संख्या नहीं है जिसको दो अपने आप से ही गुना करे तो पाँच आ जाए या छः आ जाए या सात आ जाए या आठ आ जाए, ठीक है। सीधा नौ आएगा तीन को गुना करने पर, ठीक है। तो we observe from the above pattern that perfect square is obtained by multiplying two same number, मतलब कि दो सेम नंबर को ही मल्टीप्लाई करने से हमें परफेक्ट स्क्वायर मिलता है, ठीक है। यानी कि दो को दो से करेंगे तो चार, ये परफेक्ट स्क्वायर है, बोथ नंबर सेम है, लेकिन दो को तीन से करेंगे तो ये परफेक्ट स्क्वायर नंबर नहीं है, ठीक है। Both number are not same, number same होना चाहिए परफेक्ट स्क्वायर बनाने के लिए, तो आपको ये याद रखना है। सेम नंबर को सेम से गुना करो, उसके बाद जो आता है वही परफेक्ट स्क्वायर होता है। ओके, तो ये थी बेटा आपकी आज की वर्कशीट। उम्मीद करती हूँ आपको अच्छे से समझ आ गई होगी। फिर भी कोई डाउट हो तो कमेंट बॉक्स में पूछ लेना। इस वीडियो में इतने, अपना नेक्स्ट टॉपिक हम अपनी नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। तब तक के लिए ऐसे हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, पढ़ते रहिए और आगे बढ़ते रहिए। Thank you.